Hello everyone, welcome to the new episode of my video series Polity by M Laxmikant. So last video में हमने डिस्कस करा था Citizenship के डिफरेंट डिफरेंट प्रोविजंस के बारे में, जिसमें कि मैंने आपको बताया था कैसे आप इंडियन सिटीजनशिप को लूज़ कर सकते हैं और कैसे आप इंडियन सिटीजनशिप को गेन कर सकते हैं। उसके बाद मैंने आपको बताया था Citizenship से रिलेटेड डिफरेंट डिफरेंट आर्टिकल्स के बारे में। सो हमारे कुछ टॉपिक्स रह गए थे, सो वो मैं इस वीडियो में कवर अप करने की पूरी कोशिश करूँगा। सो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे overseas citizen of Indian card holders के बारे में, फिर हम डिस्कस करेंगे Non Residential Indian के बारे में, जिनको कि हम NRI कहते हैं, ये सब तो आपको पता ही होंगे, और पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन के बारे में। सो शुरू करते हैं मेरे आज की वीडियो। मेरा नाम है अनंत और आप देख रहे हैं E-GURUKUL NCERT stuff. Overseas citizenship of India क्या है? Basically overseas citizenship of India की ये सीरीज इंडियन गवर्नमेंट ने 2005 में स्टार्ट करी थी। होम मिनिस्ट्री की OCI की डेफिनेशन कुछ ऐसी है, मेरा मतलब ओवरसीज सिटीजनशिप ऑफ इंडिया की डेफिनेशन जो कि होम मिनिस्ट्री ने बताई है वो कुछ ऐसी है। एक व्यक्ति जो 26 जनवरी 1950 को या उसके बाद इंडिया का नागरिक था या उस तारीख तक भारत का नागरिक बनने योग्य था या 15 अगस्त 1947 के बाद भारत का हिस्सा बने किसी एरिया से रिलेटेड था, या ऐसे व्यक्ति का बच्चा या पोता जो अदर क्राइटेरियाज को फुलफिल करता हो, वो overseas citizenship of Indian card holder के लिए एलिजिबल है। यहाँ पर गवर्नमेंट ने एक कंडीशन रखी है जो कि Article 7A के अंडर में आती है। OCI card holder के लिए वो व्यक्ति एलिजिबल नहीं है जिसके माता पिता या दादा दादी, परदादा परदादी कभी पाकिस्तान या बांग्लादेश या किसी ऐसे देश के नागरिक हों जिसे भारत सरकार द्वारा सरकारी राजपत्र में अधिसूचित किया गया हो। अब मैं आपको OCI card holders के कुछ प्रॉफिट्स बताता हूँ। क्या OCI card holder होना प्रॉफिटेबल है या नहीं? सो आप इस वीडियो को देखने के बाद ये डिसाइड कर पाओगे। सो OCI card holder India में एंटर कर सकते हैं, इंडिया का दौरा कर सकते हैं, वो भी मल्टीपर्पज़ लाइफ टाइम वीज़ा के साथ, और इसके लिए इनको FRRO के साथ रजिस्ट्रेशन करने की भी ज़रूरत नहीं है। यदि कोई व्यक्ति 5 साल की अवधि के लिए OCI के रूप में रजिस्टर्ड रहता है तो वो इंडियन सिटीजनशिप के लिए रजिस्ट्रेशन के थ्रू एलिजिबल हो जाता है। इसके साथ साथ OCI card holder को इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे स्पेशल इमिग्रेशन काउंटर की फैसिलिटी भी अवेलेबल होती है। OCI card holder India में स्पेशल बैंक अकाउंट ओपन कर सकते हैं, नॉन एग्रीकल्चरल लैंड परचेज कर सकते हैं, एग्रीकल्चरल लैंड को वो परचेज नहीं कर सकते, और वो ड्राइविंग लाइसेंस और पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि OCI card holder को राइट टू वोट और right to apply for government job का राइट नहीं मिला है। सो वो ना तो हमारे देश में वोट डाल सकते हैं और ना ही गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
अब OCI card holder की अनएबिलिटी के ऊपर हम बात कर देते हैं, मतलब OCI card holder की क्या क्या अयोग्यता है, मतलब किस चीज़ के लिए वो एलिजिबल नहीं है। सो बेसिकली ये होम मिनिस्ट्री के अंडर में आता है। सो वो किसी भी एप्लीकेंट की एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर सकते हैं और किसी भी एप्लीकेंट की एप्लीकेशन को एक्सेप्ट कर सकते हैं। यदि कोई कार्ड धोखाधड़ी के माध्यम से या किसी जानकारी को छिपाकर प्राप्त किया गया हो तो होम मिनिस्ट्री किसी भी कार्ड होल्डर को अयोग्य करार कर सकती है या ब्लैकलिस्ट कर सकती है। अगर कोई कार्ड होल्डर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की डिसरिस्पेक्ट करता हुआ पकड़ा जाता है तो उसका OCI card रद्द किया जा सकता है। Citizenship. सो आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि OCI card holder India का सिटीजन है या नहीं, तो इसका आंसर है नहीं। बेसिकली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में डुअल सिटीजनशिप की अनुमति नहीं दी गई है, इसलिए OCI card holder India का सिटीजन नहीं है। हालांकि वो इंडियन सिटीजनशिप के लिए 5 साल के बाद अप्लाई कर सकता है, बट जब वो दूसरे देश की सिटीजनशिप को छोड़ देगा तब वो इंडिया की सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर सकता है और उसे 12 महीने तक इंडिया में रहना होगा सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करने से पहले। अब बात करते हैं NRIs के बारे में। सो NRIs के बारे में तो आपको पता ही होगा, Non Residential Indian. अगर आप पंजाब वाले एरिया से बिलोंग करते हैं या फिर दिल्ली वगैरह से बिलोंग करते हैं, सो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लोग फॉरेन जाते हैं जॉब वगैरह करने के लिए, पढ़ाई वगैरह करने के लिए, तो आप लोगों को पता होगा NRIs के बारे में। लेकिन अगर आप नॉर्थ इंडिया से बिलोंग करते हैं, जैसे मतलब उत्तराखंड वगैरह, यहाँ हमारे स्टेट से तो मतलब बहुत ही कम लोग जाते हैं पढ़ाई वगैरह करने के लिए या जॉब वगैरह करने के लिए। NRIs क्या होते हैं? NRI India के सिटीज़न होते हैं जो इंडिया से बाहर रहते हैं। इनके पास वोट देने का राइट होता है और the most important thing is कि इनकी सैलरी पे टैक्स नहीं लगता है, जो भी सैलरी ये इंडिया के बाहर कमाते हैं। सो अगर आप इंडिया के बाहर रहते हैं और वहाँ पैसा कमाते हैं, जॉब करते हैं या बिजनेस करते हैं, सो आपके पूरे पैसे पे कोई भी टैक्स इंडियन गवर्नमेंट नहीं लेगी। बट अगर आप इंडिया में रह कर के जॉब करते हैं या कोई भी बिजनेस स्टैब्लिश करते हैं और बिजनेस करते हैं, तो यहाँ पर आप जितना भी पैसा कमाएंगे उस पर आपको टैक्स देना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं PIOs के बारे में। PIO क्या होता है? PIO का मतलब होता है पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन। एक ऐसा व्यक्ति जिसका जन्म भारत में हुआ है, जो जन्म से और वंश से भारतीय है, परंतु वह भारत में नहीं रहता है। PIOs जिनके पास बांग्लादेश, चाइना, अफगानिस्तान, भूटान, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका के अलावा किसी अन्य देश का पासपोर्ट था, इनको पहले एक आइडेंटिटी कार्ड जारी किया जाता था।
बट 15 जनवरी 2015 को इंडियन गवर्नमेंट ने PIO कार्य योजना वापस ले ली है और इसे overseas citizenship of Indian card holders के साथ मर्ज कर दिया है। सो गाइज, आज की हमारी वीडियो यहीं पर एंड होती है। I hope आप लोगों को overseas citizenship of Indian card holders के बारे में, नॉन रेजिडेंशियल इंडियंस के बारे में और पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन के बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी मिल गई होगी और अब आप लोग समझ गए होंगे कि इन तीनों में क्या डिफरेंस है और ये कैसे कैसे एक दूसरे से अलग हैं। सो अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए मेरी वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और शेयर कीजिए मेरी वीडियो को, सो that कि और लोगों को भी इन सब में डिफ्रेंशिएट करने में हेल्प हो सके।